Hello everyone, welcome back to Unexplored Literature. इस वीडियो के अंदर हम communication in everyday life SEC के unit first theory of communication introduction को डिस्कस करने वाले हैं। तो लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आप किसी भी पॉइंट को मिस ना करें और पूरे कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी हो पाए। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है COMMUNICATION। तो COMMUNICATION का मतलब क्या होता है? COMMUNICATION का मतलब होता है अपने फीलिंग्स, अपनी इंफॉर्मेशन और अपने आइडियाज़ को कन्वे करना। जो COMMUNICATION वर्ड है उसे लेटिन वर्ड कम्युनिकेयर से लिया गया है, जिसका मतलब होता है to share information, ideas, emotion, knowledge among people. मतलब कि अपने थॉट्स को, अपनी इंफॉर्मेशन को, अपनी नॉलेज को दूसरे लोगों तक शेयर करना और, अ, जिससे हम क्या बना सकते हैं, कम्युनिटी बना सकते हैं। तो वैसे तो COMMUNICATION का मतलब यही होता है कि आप अपने आइडियाज़ को, फीलिंग्स को शेयर कर रहे हैं, लेकिन अगर इसके कुछ स्टैंडर्ड डेफिनेशंस देखें तो according to M T Meyer and G E Meyer, जो COMMUNICATION है इसका मतलब होता है एक special kind of patterning which is expressed in a symbolic form. मतलब कि आप एक स्पेशल पैटर्न के साथ, एक स्पेशल सिंबॉलिक फॉर्म के साथ अपने जो चीज़ें हैं उनको एक्सप्रेस कर रहे हैं दूसरे लोगों तक। तो इसकी दो रिक्वायरमेंट्स आपको फुलफिल करनी चाहिए। The first requirement is a symbolic system, मतलब कि हमें एक प्रॉपर सिस्टम होना चाहिए हम दोनों के पास, सुनने वाले के पास भी, बोलने वाले के पास भी, जिसमें हम क्या ले सकते हैं कि हम दोनों के पास एक सेम लैंग्वेज है। मुझे भी हिंदी आता है और आपको भी हिंदी आता है, तो हम एक दूसरे की बात समझ पा रहे हैं। ऑन द अदर केस अगर आप, अ, आपको सिर्फ हिंदी आता है या फिर सिर्फ इंग्लिश आता है और मैं फ्रेंच में बात करने लगूँ यहाँ पे, तो आप नहीं समझ पाएंगे। तो एक जो सिम्बॉलिक सिस्टम है वो प्रॉपर होना चाहिए for the communication to flow. Then the second thing is कि जो एसोसिएशन रहता है between symbol and the referent must be shared. जैसे कि मैं आपको बोलूँ पेड़, अब हमें हिंदी आता है, हमने उस चीज़ को एसोसिएट कर रखा है कि भाई ये ग्रीन सा कुछ स्ट्रक्चर होगा उसे हम पेड़ बोलेंगे, वो हमें ऑक्सीजन देगा। लेकिन on the other hand, uh, let us से, मतलब I am just giving example कि अगर ग्रीक लैंग्वेज में पेड़ का मतलब होता हो पंखा, तो वो लोग तो पेड़ को पंखा ही समझेंगे ना। तो वो एक सिंबल का भी एसोसिएशन होना चाहिए वहाँ पे, एक जो रेफरेंस है वो क्लियर होना चाहिए कि भाई इस ग्रीन स्ट्रक्चर को हम पेड़ बोलेंगे। तो वो क्लैरिटी कब आती है? जब आपका लैंग्वेज सेम रहता है, एसोसिएशन सेम रहता है और सिंबल सेम रहता है। फिर according to Feiring, it is a two way process which can not be adequately understood in terms of simply engineering और mechanical analogies. It is uniquely a human relationship form which immerses all civilization in culture without which man as we know him could not survive. तो जो फेयरिंग है वो थोड़ा सा सिविलाइजेशन से रिलेट करके इसका डेफिनेशन देते हैं कि ये एक बेसिक नेसेसिटी है एक सिविलाइजेशन का। अगर इंसान के पास COMMUNICATION सिंबल्स ना हो तो वो सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा।
जैसे मैं यहाँ पे आपको एक लेक्चर डिलीवर कर रही हूँ तो आप उस चीज़ को कैसे समझ पा रहे हैं? क्योंकि उसका एक प्रॉपर प्रोसेस रहता है। जो सेंडर है वो यहाँ पे कौन है? मैं। जब मैं अपनी कुछ बात बोल रही हूँ, आप उसको एनकोड करके, अपने दिमाग में उसका प्रोसेसिंग करके एक मैसेज फॉर्म कर रहे हैं, फिर उस मैसेज को आप डिकोड कर रहे हैं। आप उसको जब डिकोड करते हैं तो फिर आप उसको रिसीव करके ये समझ पाते हैं कि हाँ ये जो बोल रही थी इसका ये मतलब था। फिर आप उसका फीडबैक कब देते हैं? जैसे कि आप पूरा वीडियो देखें, फिर लास्ट में अपना फीडबैक देंगे कि आपने ये जो सब बोला था, वो अच्छा था, बुरा था, हमें समझ आया, नहीं समझ आया, तो जो भी है, आप पूरी चीज़ का फिर एक फीडबैक देंगे लास्ट में। तो इसे हम बोलते हैं COMMUNICATION, क्योंकि हम आमने सामने तो बैठे नहीं हैं एक दूसरे के। मैं रिकॉर्ड करके आपके लिए वीडियो प्रेजेंट कर रही हूँ और आप पूरा जो वीडियो है उसे देख कर उसका लास्ट में फीडबैक दे रहे हैं, जिससे हमारा प्रॉपर COMMUNICATION है जो वो हो पा रहा है। बात करें कि COMMUNICATION होता ही क्यों है, इसका फंक्शन क्या है, तो इंडिविजुअल कॉन्टेक्स्ट में तो COMMUNICATION के बेनिफिट्स हैं कि भाई ये नॉलेज प्रोवाइड करता है, कमर्शियल सक्सेस देता है इंसान को, उसके बाद है कि आप जो बिहेवियरल पैटर्न है उससे एडजस्ट हो सकते हैं। फिर ये कि वो सोशलाइजेशन करने में हेल्प करता है कि जब आप अच्छे से बोल पाएंगे, अपने आइडियाज़ को डिलीवर कर पाएंगे तो लोग आपकी सुनेंगे, आपके साथ बात करेंगे तो आपके साथ जुड़ेंगे। Then is it create legends, मतलब कि जो आदमी हम बोलते हैं ना कि जितना अच्छा स्पीच डिलीवर करता है तो उतने ज़्यादा लोग उसके साथ जुड़ते हैं, बिकॉज स्पीच इज पावर। वही दूसरे तरीका है कि सोशल कॉन्टेक्स्ट में कैसे इंपॉर्टेंट है, तो इट एडुकेट पीपल, तो लोगों को एजुकेशन प्रोवाइड करता है और कैपेबल बनाता है उनको अलग अलग फील्ड्स में। वो उनको परसुएड करता है ताकि वो टारगेटेड सब्जेक्ट्स को बाय करे या फिर सर्विसेज को। तो COMMUNICATION, जैसे हम सेल्समैन देखते हैं या फिर जो भी रहते हैं शॉपकीपर्स वगैरह रहते हैं, उनका एक बहुत ही अच्छा स्किल होता है। आप कभी भी अपनी मम्मा के साथ गए हो शॉपिंग करने तो नोटिस करना, बेसिकली मैंने उनके साथ नोटिस किया ये चीज़, तो शॉपकीपर यू नो उनका एक अलग ही वे होता है प्रेजेंट करने का। वो आपको ऐसा दिखाएंगे कि बस आपसे वो बहुत सगे हैं, मतलब आपके आपका तो वो कभी नुकसान कर ही नहीं सकते। तो वो एक पूरा ऐसा बॉन्ड बना के तब वो अपना प्रोडक्ट आपको बेच रहे हैं। इस तरीके से आपका बिजनेस में भी हेल्प करता है। Then is it generate enthusiasm in the minds of targeted subjects, ताकि वो किसी पर्टिकुलर जो इशू है उस पर अपना जो ओपिनियन है वो फॉर्म कर सकें। ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे देखें तो फिर ये एसेंशियल टूल है डिसीजन मेकिंग में, एम्प्लॉयमेंट में, तो बहुत सारी जनरल चीज़ें हैं जिसमें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। बात करते हैं कि अपने जो COMMUNICATION है उसको इफेक्टिव कैसे बनाएं, तो उसके पांच स्टेप हैं। सबसे पहले तो आपको ये फिगर आउट करना है कि आपका ऑब्जेक्ट क्या है COMMUNICATION का, आपको किस टॉपिक पे बात करनी है, किससे बात करनी है। Then the second thing is कि आप उसके जो भी रेफरेंस में बात करने वाले हैं उसमें क्लैरिटी लेके आओ।
कि अगर मुझे COMMUNICATION पढ़ाना है तो मैं यहाँ पे सिर्फ COMMUNICATION पढ़ाऊँ, यहाँ पे फेमिनिज्म का टॉपिक ना डालूँ बीच में, या फिर मैं कास्ट का टॉपिक ना डालूँ, रिलीजन का टॉपिक ना डालूँ। जो टॉपिक मैं पढ़ा रही हूँ उसका मुझे क्लैरिटी होना चाहिए, मैं ऐसे एग्जाम्पल्स दूँ ताकि जो सुनने वाला है, जो एक स्टूडेंट है, वो अच्छे से रिलेट कर पाए, तभी हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर, एक पूरा क्लियर तरीके से पहुँच पाएगा सामने वाले तक। Then the third thing is कि एक मीडियम ऐसा चूज करो ताकि आपका कॉन्वर्सेशन प्रॉपर हो सके। अब वो मीडियम क्या रहेगा, मुझे पता है आपको हिंदी आती है, मुझे भी हिंदी आती है, तो वी आर चूजिंग अ बीच का मीडियम ताकि जिसको भी इंग्लिश में थोड़ा प्रॉब्लम है या फिर आप एक फ्लुएंट तरीके से इंग्लिश नहीं समझ पाते तो you can get that. Then the fourth step is कि एक अप्रोप्रिएट एनवायरनमेंट लेके आना। अब I am delivering this lecture तो मुझे अपना जो पूरा सराउंडिंग है वो साइलेंट रखना पड़ता है and I can not you know have a disturbance here, क्योंकि अगर मेरे यहाँ पे डिस्टर्बेंस होगा तो पूरा वीडियो इंटरप्ट हो जाएगा and you will not be able to get what I am saying. The fifth and last step is paralinguistic features, कि जो मेरा टोन है, पिच है, वॉइस है, प्रोनाउंसिएशन है, जेस्चर्स, पोस्चर्स तो आप नहीं देख पाते, then is facial expressions, eye contact, dressing, तो ये सारी चीज़ें भी प्रॉपर होनी चाहिए। अगर मैं बहुत आराम से पढ़ाती रहूँ ऐसे कि ये हो गया, इफेक्टिव COMMUNICATION ऐसे होता है, तो personally I am kind of person जिसको नींद आ जाती है ऐसा लेक्चर सुनते हुए। जब तक इंसान बिल्कुल मेरे को ये ना लगे ना कि द क्लास में teacher is speaking, I can not relate to that. So the same thing I try to follow in my videos, थोड़ा सा पिच को थोड़ा हाई रखूँ, तो वो वाली चीज़ें होती हैं कि आप अच्छे से रिलेट कर पाएँ। तो ये सारे तरीके थे इफेक्टिव COMMUNICATION के। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ COMMUNICATION में। तो बेसिकली हमें तीन तरीके से ऐसा डिफ्रेंशिएट करके बताया गया है। The first is verbal and non verbal, second is formal and informal, and the third is oral and written. तो वर्बल क्या होता है? वर्बल में हमारा बोथ रिटन और जो ओरल है वो इंक्लूड रहता है, और नॉन वर्बल में क्या रहता है? COMMUNICATION which is neither oral nor written, मतलब कि ना तो वो लिख के हम बता रहे हैं ना ही हम बोल के बता रहे हैं। इसमें आपके पोस्चर्स आ सकते हैं, जेस्चर, ड्रेसिंग, ये सारी चीज़ें। तो वर्बल में क्या रहता है, एक प्रॉपर ग्रामर रहता है, सिंटेक्स रहता है अपनी इंफॉर्मेशन को शेयर करने के लिए। और ये हम आगे डीपली डिस्कस करेंगे। Firstly we have to see this formal and informal thing. तो फॉर्मल का मतलब होता है एक फॉर्मल सेटिंग में जहाँ पे आपको एक अपने बॉस से आप बात कर रहे हैं या फिर अपने मतलब एक वो जो ना एक हायरार्की वाला सिस्टम, आपसे सुपीरियर, आपसे एल्डर्स, तो वो वाला चीज़। इनफॉर्मल में अपने दोस्तों के साथ, अपने भाई बहन के साथ, तो वो चीज़ें इनफॉर्मल रहती हैं। Then is oral and written. Oral आपको पता है बोल के बताना, रिटन इज लिख के बताना। अब डीपली बात करते हैं नॉन वर्बल COMMUNICATION की। तो नॉन वर्बल COMMUNICATION में वर्ड्स एक्सचेंज नहीं होते, हमारा जो भी मैसेज है वो कम्युनिकेट किया जाता है थ्रू our body language या फिर वेरियस जो भी तरीके रहते हैं उनके थ्रू। तो इसके कुछ तरीके हैं। पहला है काइनेसिस, जिसमें हम अपने बॉडी फिजिकल मूवमेंट के थ्रू अपना जो भी आर्ग्यूमेंट है वो प्रेजेंट करते हैं। सेकंड इज प्रॉक्सिमिक, जिसमें हम अपने स्पेस से ये शो करते हैं कि हम क्या मैसेज देना चाहते हैं। तो it basically refers to the space between the sender and the receiver. Then is chronemic, जिसमें हम अपने टाइम के थ्रू कम्युनिकेट करते हैं कि हमारा टाइम शेड्यूल कैसा है, तो जिस इंसान का जैसा शेड्यूल रहेगा वो अपने बारे में वैसी चीज़ें प्रेजेंट करता है। Then is haptics, that is by the sense of touch. Para language का मतलब होता है कि आप कैसे कन्वे करते हैं चीज़ों को, किस तरीके का आपका स्टाइल ऑफ स्पीकिंग है। साइलेंस भी अपने आप में एक फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन रहता है और साइन लैंग्वेज आपको पता ही है, जैसे हम इशारों से चीज़ों को समझाते हैं। तो ये आपके सारे हो गए नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के तरीके। अब आता है इनफॉर्मल कम्युनिकेशन। तो जब भी हम एक ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं तो वहाँ पे ये नहीं होता कि हमेशा ही फॉर्मल बातें रहती हैं। एक ह्यूमन बॉन्ड को डेवलप करने के लिए हमें थोड़ी इंटरपर्सनल जो बातें हैं वो भी करनी होती हैं। तो उन बातों को करने के लिए जो हम मेथड यूज करते हैं that is the informal communication या फिर ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन। तो अब जो केथ डेविस है उन्होंने कॉन्फ़िगरेशंस बताई थी, चार कॉन्फ़िगरेशन कि भाई इस तरीके से जो ग्रेप वाइन कॉन्वर्सेशन है वो हो सकता है। सबसे पहला है सिंगल स्ट्रैंड, कि एक आदमी ने दूसरे आदमी को बता, एक बात बताई और दूसरे आदमी ने तीसरे आदमी को कोई बात बताई। लेट अस से मैं आपको ये लेक्चर सुना रही हूँ, आप अपने जो भी जूनियर्स आएंगे आप उनको बता रहे हैं कुछ बात, तो that is the single strand कि वो इन्फॉर्मेशन एक लाइन में ट्रांसफर हो रहा है। देन इज गॉसिप। गॉसिप का मतलब मैं एक बात पूरे ग्रुप को बता रही हूँ, मतलब बहुत सारे लोगों को एक बात बता दे रही हूँ किसी, अ, तीसरे आदमी से related. Then is probability chain, जहाँ पे एक जो पर्सन है वो रैंडमली किसी को चूज नहीं करता, एवं ही किसी को भी उठा के कुछ भी इंफॉर्मेशन पास कर देता है, that is the probability chain. Then is cluster chain, A बताता है बी और सी को, एंड देन बी और सी है जो अलग-अलग लोग वो जो है ग्रुप ऑफ पीपल को बता देते हैं। तो इस तरीके से पूरा जो ग्रेप वाइन कॉन्फ़िगरेशन है वो चलता है। बात करें बैरियर्स की कि भाई बात करते वक्त कौन-कौन से बैरियर आ सकते हैं, तो दो तरीके के बैरियर होते हैं। पहला होता है channel noise, the second is semantic noise. Channel noise का मतलब है कि बाहर एक्सटर्नल तरीके से कोई आवाज आ गई, सेमेनेटिक इज इंटरनल तरीके का कोई डिस्टर्बेंस। अब जैसे कि I am recording this video and my neighbours are using some drill machine something, पता नहीं क्या ही, and I have been trying to record this video from last 1 hour, but बस जो भी है that is the example of channel noise कि मुझे एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस हो रहा है।
Then is semantic noise. Semantic noise मतलब कि मैंने कुछ बात बोली लेकिन आपको लेटर से मैंने बोला ड्रिल मशीन वो यूज़ कर रहे हैं, लेकिन आपको ये नहीं पता कि ड्रिल मशीन क्या होता है, तो आपको उस चीज़ का मतलब नहीं समझ पा रहे, आप उस चीज़ का मतलब नहीं समझ पा रहे हैं, तो एक बैरियर आ गया हमारे बीच में कि आप मेरी बात को नहीं समझ पाएंगे, तो इसको बोलते हैं semantic noise. So this are the example of channel noise. सबसे पहला है कि भाई फिजिकल नॉइस, जो मैंने बताया कि ड्रिल मशीन चला दिया तो जिसकी वजह से डिस्टर्बेंस आया। Then is use of inappropriate media, कि जो मेरा माइक है वो खराब है जिसकी वजह से मेरा आवाज नहीं जा पा रहा। Then is multiple transfer stations, कि मैंने एक बात किसी दूसरे आदमी को बताई लेकिन जब तक वो लास्ट में आप तक पहुंची वो बात ही बदल चुकी थी। देन इज इंफॉर्मेशन ओवरलोड, कि मैं बहुत सारी चीजें एक ही दम बता दूं तो आप मिक्सअप होके कुछ भी ना समझ पाए। देन इज पुअर लिसनिंग, कि आपका ही ध्यान नहीं है मेरी बात पे तो फिर आप कैसे समझेंगे, that is also a kind of noise. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि सिमेंटिक नॉइस का मतलब होता है कि जब विद इन द सिस्टम कोई प्रॉब्लम हो, जैसे कि लैंग्वेज प्रॉब्लम हो या फिर और भी तरीके हो सकते हैं उसके, लिमिटेड वोकेबलरी, कि जो मैं वर्ड बोल रही हूँ उसको आप, उसका जो मतलब है आपको पता ही ना हो, उस वजह से भी फिर आप समझ नहीं पाएंगे। द सेकेंड थिंग इज कि आपका परसेप्शन अलग हो किसी चीज़ को लेके, या फिर उस पर्टिकुलर टाइम पे आपका इमोशनल, साइकोलॉजिकल कुछ भी ऐसा स्टेट है जो वो अनसेटल्ड है, जिसकी वजह से आप जो पूरा एक कॉन्वर्सेशन है उसको कंप्लीट नहीं कर पा रहे या फिर उसे समझ नहीं पा रहे हैं। तो यूनिट फर्स्ट का हमारा लास्ट टॉपिक है अब seven C's of effective communication, की सात सी जो हमारी इफेक्टिव communication करने में हेल्प करते हैं। The first thing is completeness, कि भाई पूरे फैक्ट्स बताओ। देन इज कॉन्शियसनेस, कि इफेक्टिव बात करो कम टाइम में, ज़्यादा लॉन्ग स्पीच देने का जरूरत नहीं है, एक दो ऐसा वर्ड्स में या एक दो सेंटेंसेस में अपना जो भी एक पूरा सार है वो कंप्लीट कर दो। थर्ड थिंग इज कंसिडरेशन, कि जो स्पीकर है अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे समझने की कोशिश करो। Then the fourth thing is clarity, कि मैं अपनी चीज़ों को कन्वे कर पाऊँ अच्छे क्लियर तरीके से। फिफ्थ थिंग इज कंक्रीटनेस, कि मैं पर्टिकुलर रहूँ, जो टॉपिक पढ़ा रही हूँ उसी का रेफरेंस और उसी के जो एग्जाम्पल्स हैं समझाते हुए दूँ, ना कि किसी और टॉपिक में घुस जाऊँ। सिक्स्थ इज कर्टसी, कि पोलाइट और रिस्पेक्टफुल रहना है आपको जो भी बोलने वाला है उसके टुवर्ड्स, कि आप मुझे बड़े ध्यान से सुने। The seventh one is grammatically correct, कि जो मैं बोलूँ वो ग्रामेटिकली करेक्ट हो, उसका एक सेंस बनता हो, उसका एक प्रॉपर सिंटेक्स हो, तभी आप तक जो मेरी पूरी बात है वो समझ आ पाएगी आपको भी और वो पहुंच भी सकेगी अच्छे से। तो इसके साथ आपका फर्स्ट यूनिट कंप्लीट होता है। आई होप आपको समझ आया होगा। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। Also, don't forget to subscribe the channel, like the video and share it with your friends. I'll meet you in the next video. Till then, take care, stay happy, stay healthy.